वेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक दिए चैनल इन कोकिंग मित्रेका पहाडिया आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हूं राकी के लिए बहुत ही स्पेशल रेसिपी जी हां जिसका नाम है बेसन चक्की बेसन चक्की हर फेस्टिवल ऑकेशन के लिए बिल्कुल पाफ कडाई गर्म होने के लिए रख दी है कडाई के अंदर हम लगबाग आधी कटोरी के करिब घी डालेंगे और घी को अच्छे सा गरम हो जा उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा बारिक के हुआ खेर का गुंद यह बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप चक्की मे पर ऐसे रचेछ नहीं देने समल प्रश्टी है कि अधिक अधिये सनलों मिलें इस समय टिलिए ऐव पॉप की बिल्कुल वेसल नहीं है इसी गी को हम चानकर चक्की में यूज करेंगे चक्की बनाने के लिए मैंने याँ पर एक दूसरी कड़ाई गर्म होने के लिए रख दिया है हम कड़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे यह बेसन ये लगवाग 2500 ग्राम हमने बेसन लिया है बेसन आप कोई सा भी ले सकते हैं बारिक वाला या मोटा वाला जो भी आपकी इच्छा हो अगर आप बारिक वाला बेसन लेते हैं तो आप इसमें दो चम्मच के करीब सूजी भी एड़ कर सकते हैं अगर आप मोटा वाला बेसन ले गी जिस बरतन के नाप से आप बेसन लेते हैं उस बरतन का बराबर आधा हमें घीड लेना है और में सारा गी एक साथ नहीं डार रहे हूं थोड़ा सा गी मैंने बचा लिया है आधे से में भी साथ हम इसमें एड़ कर देंगे दो से तीन चमज ये बारिक कोप्रे का बुराद का यूज किया है बेसन जब तक अच्छे से ड्राय रोस्ट ना हो जाए जब तक अच्छे से खुश्बू ना आने लगे तब तक आप इसमें घी वगेरा कुछ भी एड़ना करें और गी डालने के बाद भी आपको बेसन को लो टू मीडियम फ्लेम पर 5-7 मिर्त पकाना है जब तक इसके अंदर से अच्छे से खुश्बू ना लगे उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे दूद मैंने यहां पर लगबाग 200 ग्राम दूद लिया है यह नॉर्मल दूद है ना ही बहुत ज्यादा है ना ही गरम है रूम टेंपरिचर पर लियावा दूद है जैसे आ यहां पूद ने के बाद हम इसमें अड़ करेंगे यह फ्राइ किया हुआ गोंट तू और इसी स्टेच पर हम इसमेंड़ कर देंगे यह शुगर जितना हमने बेशन लिया था हमें उतनी ही चीनी डालनी है आप उसे ज्यादा भी डाल सकते हैं हमने 500 ग्राम बेशन लिया था आप 200 से 300 ग्राम चीनी डाल सकते हैं साथ ही मैंने इसमें एड किया है 2-3 इलाइची का पाउडर आच चाहे तो यहाँ पर चीनी को पीस कर भी डाल कि मैंने आप पर चीनी को नहीं पीशा है अगर अप्षी लेते हैं तो और भी अच्छी बात है अब हो सके तो सुझी सब्सका कर ना अब उससे यह बहुत अच्छे से और बहुत ज़ली मेल्ट हो जाएगी अब चीनी bit अच्छ से मिक्स करना TRT यह देख किया अब हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और हमारा डो जो है वह भी काफी स्मूथ लग रहा है यह लिक्विड नहीं रहेगा क्योंकि हमने इसके अंदर दूद एड़ किया है लास्ट में हमारा डो पेंग चोड़ने लगेगा इसका मतलब यह बिल्कुल अब हम एक प्लेट को गी से अच्छे से ग्रीज कर लेंगे हमने गेस का फ्लेम भी ओफ कर दिया है हमारा डो बिल्कुल रेडी है अब हम इस ब्लेट को इस प्लेट के अंदर डाल देंगे अब हम इससे अच्छे से जमाने और उससे पहले अच्छे से ग्रीस कर लें उसके बाद इस बर्तन को प्लेट के अंदर डालें थोड़े से द्राइफ्रूट अब शोड़े से अगल चुखे तोड़े से अच्छे से दिया है आप चाहें तो यहां पर पिस्ता और काजू भी ले सकते हैं मैंने या पर सिफ बदाम की कटिंग ली है आप चाहें तो बिना ड्राइफ फ्रूट्स और गोंद के भी चक्की बना सकते हैं यह दोनों बिल्कुल ऑप्शनल है अब हम चक्की को लगबग घंटे पर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे यह देखिए गंटा पर हो चुका है हमारी चक्की अच्छे से सेट हो चुकी है अब हम इसको नाइफ की हेल्प से काट लेंगे चोटे बड़े जो चाहें वह दे सकते हैं हमारी चक्की बहुत ही अच्छे और बहुत ही कि बढ़े हैं कि अगर आपको मेरी रेचिपे पासंद आए तो प्लीज मेरी काहित जादा से जादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और आपको मेरी रेचिपी कैसे लगी कमें ने मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा यह देखिए हमारी चकी कितनी अच्छी जमकर रेडी हुई है यह बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही एस्टी है यह आपको एक चकी तोड़कर भी बताऊंगी इस रक्षा बंदन आप मेरे इस रेसिपी को जरूर जरूर से ट्राई कीजिएगा आपको यह रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी अब मैं आपको एक चकी तोड़कर बता रहे हूं कि यह कितनी सॉफ्ट बनी है यह देखिए हमारी सारी चकी बहुत ही अच्छी बनकर रेडी हुई है बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली रेसिपी के साथ तब तक के पाई थेंग्यू